नमस्कार दोस्तों, pregnancy life and you में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहली डिलीवरी अगर नॉर्मल नहीं होती है, यानी कि पहली डिलीवरी आपकी ऑपरेशन या फिर Cesarean से हुई हुई हो, तो जब आप नेक्स्ट टाइम प्रेग्नेंट होंगे तो भी क्या नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती है और क्या उस समय पे भी आपको Cesarean ही करवाना पड़ेगा? तो ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि अगर पहली डिलीवरी Cesarean हो गई है तो क्या दूसरी डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो आइए इस बारे में जानते हैं। पहली डिलीवरी का Cesarean होना भी इस बात पर डिपेंड करता है कि सिचुएशंस क्या-क्या रही हुई हैं। तो चाहे सिचुएशन कोई भी रही हुई हो, चाहे बच्चे की पोजीशन इस टाइप की नहीं रही हुई हो कि वो बर्थ कैनाल के थ्रू बाहर आ सके और आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो सके, या फिर बच्चे का वजन बहुत ज्यादा रहा हो, या ये हो सकता है कि ये आपकी प्रीटर्म डिलीवरी रही हुई हो। तो दोस्तों कुछ भी कारण रहा हो, आपकी अगर पहली डिलीवरी Cesarean हुई है तो आपकी दूसरी डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है। लेकिन कुछ केसेस में जहाँ पे मेडिकल कंडीशंस हो जाती हैं या फिर किसी बीमारी की वजह से या फिर आपका एज फैक्टर रहा हो, उस वजह से अगर आपकी पहली Cesarean होती है तो डेफिनेटली आपकी दूसरी भी Cesarean ही होगी। लेकिन उन फैक्टर्स में जहाँ पे बच्चे की पोजीशन जो है सही नहीं होती है या फिर बच्चे का वजन बहुत ज़्यादा होता है और आपकी कोई भी मेडिकल हिस्ट्री नहीं रही हुई हो, यानी कि कोई भी यूट्रस का ऑपरेशन पहले नहीं हुआ हुआ हो, पेट का कोई ऑपरेशन ना हुआ हुआ हो जिसमें कि बहुत बड़ा कट लगाया गया हो, तो डेफिनेटली आपकी दूसरी डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है। लेकिन दूसरी डिलीवरी में भी कंडीशंस वही सब रहेंगी, सब कुछ इवेल्युएट किया जाएगा कि आपकी आपको सेकंड डिलीवरी के टाइम पे कोई और मेडिकल प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है, आपकी एज कहीं ज़्यादा बढ़ तो नहीं गई है, बच्चे का वजन कितना है, बच्चे की लोकेशन सही है और आपको पहली Cesarean डिलीवरी के बाद एटलीस्ट एक साल हो चुका है, तो काफी बड़ी संभावना है कि अब आपकी नॉर्मल डिलीवरी भी हो सकती है। बहुत सारे दोस्तों फैक्टर्स होते हैं कि किस तरीके का कट आपके पेट पे लगाया गया है। वर्टिकल कट है तो थोड़ी सी ज्यादा प्रॉब्लम होती है, हॉरिजॉन्टल कट है तो थोड़ी सी इजीनेस रहती है, और फिर ये भी देखा जाता है कि कट जो है कितना लंबा आपके पेट पे लगाया गया है, क्योंकि जितना लंबा कट होगा पेट में या फिर गर्भाशय में, उतना ही आपका गर्भाशय वीक हो जाता है और उसके फटने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं अगर नॉर्मल डिलीवरी की कोशिश की जाए। तो दोस्तों अगर सवाल यही है कि क्या एक Cesarean डिलीवरी के बाद नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, तो इसका जवाब है हाँ, हो सकती है। कंडीशंस फिर भी अप्लाई होती हैं, बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, तो एग्जैक्टली सही तरीके से बता पाना वो आपके डॉक्टर ही डिसाइड करेंगे। लेकिन डेफिनेटली ये बिल्कुल भी नकारा नहीं जा सकता है कि अगर पहली Cesarean हो गई है तो दूसरी नॉर्मल डिलीवरी हो ही नहीं सकती है, बिल्कुल हो सकती है। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।